C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर 131, Sabaq 16, नज़्म दरिया किनारे चांदनी। नज़्म निगार अख्तर शीरानी। क्या छा रही है चांदनी, इठला रही है चांदनी, दरिया की एक एक लहर को लहरा रही है चांदनी। दरिया किनारे देखना, पानी में तारे देखना, तारों को दामन में लिए क्या क्या नज़ारे देखना, दिखला रही है चांदनी। सफ़ा नंबर 132। ठंडी हवा खामोश है, उजली फिजा खामोश है, खामोश है सारा जहां, हर एक सदा खामोश है और छा रही है चांदनी। ऐ लो वो बदली आ गई और चांदनी पर छा गई, बाहर निकलने के लिए फिर आई फिर कतरा गई, घबरा रही है चांदनी। लो रात के मंजर चले, तारे भी घुल घुल कर चले, बैठे हुए यहाँ क्या करें, अख्तर हम अपने घर चले, अब जा रही है चांदनी। अख्तर शीरानी। सफ़ा नंबर 133। मश्क, लफ्ज़ और मानी।
फ़ज़ा,
मंजर, माहौल।
दामन, नज़ारा, सदा।
आंचल, मंजर, आवाज़। गौर कीजिए।
चांदनी में नहाना मुहावरे के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। चांदनी का दरिया की लहरों को नहलाना एक अनोखा ख्याल है। चांदनी का इठलाना, लहराना और घबराना बड़ा खूबसूरत और पुरलुत्फ़ तर्ज़ बयान है।
सोचिए, बताइए और लिखिए।
एक, शायर ने नज़्म में किस चीज़ और किस जगह का मंज़र पेश किया है?
दो, दरिया की एक एक लहर को नहला रही है चांदनी का क्या मतलब है?
तीन, पानी में तारे क्यों नज़र आ रहे हैं?
चार, शायर ने चांदनी के घबराने की क्या वजह बयान की है? दिए हुए लफ्ज़ों से जुमले बनाइए।
चांदनी, सदा, दामन, बदली, मंजर।
सफ़ा नंबर 134। कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जिनकी आवाज़ें यकसां या मिलती जुलती होती हैं, लेकिन उनके मानी अलग अलग होते हैं। ऐसे लफ्ज़ों की दो किस्में हैं। एक वो जिनकी आवाज़ें और हुरूफ दोनों एक ही हों, मसलन
बदली, बादल का टुकड़ा। बदली, तबादला या बदली हुई शक्ल।
इसी तरह चश्मा, ऐनक, चश्मा, पानी का सोता। दूसरी वो जिनकी आवाज़ें यकसा होती हैं, लेकिन उनके हुरूफ में फ़र्क होता है। मसलन, अलिफ मद आ मीम, आम, यानी एक फल। ऐन अलिफ मीम आम, यानी मामूली। इसी तरह स्वाद दाल अलिफ सदा, यानी आवाज़। सीन दाल अलिफ सदा, यानी हमेशा। खानों में दिए हुए लफ्ज़ों के मानी लिखिए। लफ्ज़ हैं मीम अलिफ नून गाफ मांग। दूसरा लफ्ज़ है मीम अलिफ नून गाफ मांग। इसी तरह दूसरा लफ्ज़ है काफ अलिफ नून कान, काफ अलिफ नून कान। काफ से रे ते कसरत, काफ सीन रे ते कसरत। अलिफ मद आ रे छोटी ये आरी, ऐन अलिफ रे छोटी ये आरी। सफ़ा नंबर 135। दी हुई तस्वीर की मदद से एक कहानी बनाइए और खाली जगहों में लिखिए। सफ़ा नंबर 136। दिए हुए मिसरों को मुकम्मल कीजिए। एक, दरिया की एक एक खाली जगह को। दो, पानी में खाली जगह देखना। तीन, उजली खाली जगह खामोश है। चार, और खाली जगह पर छा गई। पाँच, लो रात के खाली जगह चले। छः, अख्तर हम अपने खाली जगह चले। दिए हुए लफ्ज़ों की जमा लिखिए।
तारा, फूल, फजा, मंजर, सदा, नदी, नज़ारा, लहर।
अमली काम।
नज्म को ज़बानी याद कीजिए।
इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़। एडिटिंग हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.